नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ आज सदा बहार के फायदे कैंसर में सदा बहार, डाइबिटीज में सदा बहार, जिहां और ब्लर प्रेशर में सदा बहार के फायदे दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बताने जा रहे हैं जो देखने में हमारे चारो तरफ कहीं भी मिल जाता है मगर इसके गुन नमालूम होने के कारण इसको खर्पतवार की श्रेणी में रखकर इसको उखाड़ कर फेंक दिया जाता है मगर ये साधारन सा दिखने वाला पौधा, कैंसर, डाइबिटीज और हाई बलड प्रेशर के लिए अतियंत फायदे मन्द है तो आईए आज हम सभी जानते हैं इस पौधे के बारे में इस पौधे का नाम है सदा बहार इसको सदा बहार इसलिए कहा गया है क्यूंकि ये बारह महिने यानि कि पूरे वर्ष फूलता रहता है इसलिए इसको बारह मासी सद पुषपा भी कहा जाता है अब आईए हम जानते हैं कि ये किस प्रकार से किन बीमारियों में फायदा करता है कैंसर में सदा बहार के फायदे और उप्योग सदा बहार की पत्तियों में दो एलकालोइड पाहे जाते हैं विन क्रिष्टिन एंड विन बलेश्टिन एलोपेथी में इन दोनों नामों से injection भी आते हैं जो मुख्यता कैंसर के रोगियों को दिये जाते हैं ये कैंसर के केमो थेरेपी के साथ में दिया जाता है कैंसर के रोगियों को इसकी पत्यों की चटनी बना कर नियमित दीजिए अगर रोगी ऐसी हालत में हो जिसमें वो कुछ खा न सके तो इसका रस निकाल कर दे दीजिए ध्यान रहे कि ये सुबह खाली पेठी देना चाहिए शोच के बाद अब आईए जानते हैं डाइबिटीज में सदा बहार के फूल के फायदे और इसके उपयोग सदा बहार के पूरे पोधे में लगभग 150 प्रकार के अलकालोईड पाय जाते हैं जिनका हाइपोगलाइसेमिक इफेक्ट होता है ये इफेक्ट रक्त में शूगर के लेवल को कम करने के लिए बहदलाफकारी है ये अलकालोईड पैंक्रियास की बीटा सेल्स को शक्ति परदान करता है जिससे पैंसिरियास सही मातरा में इंसुलीन निकालने लगता है इंसुलीन ही वो हार्मोन है जो बलड में शूगर की मातरा को संतुलित करके रखता है इसलिए ये दोनों प्रकार के शूगर के रोग्यों के लिए अतियंत फायदे मंद है डाइबिटीज में इस पोधे के फूल, पत्ते, टहनी, इत्यादी का रस आप पी सकते हैं या इसकी चटनी बना कर खा सकते हैं या फिर रात को पांच पत्ते एक ग्लास पानी में भिंगो कर रख दें और सुबह खाली पेट, शूच के बाद इस पानी को पीजिए और चटनी भी खाली पेट ही लेनी है इसको करने से दस दिन बाद अपनी शूगर जाच करवाएं आपको निश्ची थी, फायदा होगा हाई बलर्ड प्रेशर में सदा भाहर के फायदे एवा मुपयोग सदा भाहर की जड़ में अजमेली सिन एंड सेर्पेंटीन नमक अलकालोइड पाये जाते हैं जो की एंटी हाइपर्टेंसिव होते हैं ये उच्च रक्तचाप के लिए अत्यांत प्रभाव शाली हैं इसकी जड़ को साफ करके सुबह चबा चबा करके खा लीजिए या फिर दातुन की तरह चबा चबा कर इसका रस पीते रहें और बाद में इसके अवशेष को फेंक दें इसके साथ में आप अर्प गन्धा की जड़ को भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोनों को मिला कर लेने से इसका रिजल्ट और भी अच्छा होगा इसके साथ में आप सर्प गंधा की जड़ को भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोनों को मिला कर लेने से इसका रिजल्ट और भी अच्छा होगा सर्प गंधा आप किसी भी पंसारी से ले लीजिएगा अगर सर्फ गंधा न भी मिले तो भी आप अकेले सदा बहार की जड़ को उपयोग कर सकते हैं इसके अलावा कुछ बातों का खयाल रखना चाहिए ध्यान रखना चाहिए जिन्हें हम जानते हैं जब भी आप इस पोधे का इस्तेमाल करें तो ध्यान रहे कि आप गुलावी रंग या सफेद रंग के फूलों वाले सदा बहार के पोधे को ही इस्तेमाल करें अगर आप इस बात का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए बेहदलाफकारी होगा इसमें भी अधिक गुणकारी सफेद फूल वाले पौधे होते हैं इनमें से भी अगर आपको सफेद फूल वाले पौधे मिलते हैं तो वो ज़्यादा गुणकारी होते हैं पिंक वाले की अपेक्षा भी तो कोशिस करें आप कि आपको फाइट फूल वाले ही पौधा मिले और उसके ही पत्ते या जड़े या फूल के रस का आप पान करें तो आपकी बिमारी में जल्दी लाब होगा जादा लाब होगा तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों